Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
आरोग्य सेतु ऐप, इस ऐप पर अब फ्रांस के एक हैकर ने डेटा लीक होने का खतरा जताया और इसका उसने दावा भी किया है, जिस पर सरकार ने अपनी सफाई भी जारी की है। फ्रांस के एथिकल हैकर इलियट एल्डरसन ने कहा है कि इस ऐप को डाउनलोड करने वाले 9 करोड़ भारतीय यूजर्स प्रिवेसी खतरे में है। इस पर आरोग्य सेतु ऐप के डेवलपर ने इन दावों को खारिज करते हुए अपना बयान जारी किया है। आरोग्य सेतु टीम ने कहा है कि किसी भी यूजर की पर्सनल जानकारी खतरे में होने की बात साबित नहीं होती है। खैर, कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने और लोगों को सचेत रखने के लिए केंद्र सरकार ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया था और इस ऐप में लोगों के डेटा की प्राइवेसी को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भी सवाल उठाए और अब एक फ्रेंच हैकर ने भी यह दावा किया है कि आरोग्य सेतु ऐप में खामियां हैं, जिसकी वजह से उसके करोड़ों यूजर्स को खतरा है। फ्रेंच हैकर रॉबर्ट ने आरोग्य सेतु ऐप के डेवलपर्स के ट्वीट पर जवाब देते हुए लिखा है कि आप कहना चाहते हैं कि यहां पर कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, देखते हैं, मैं कल फिर आपसे मुखातिब होता हूं। यानी कि हैकर ने सीधे तौर पर चुनौती दे दी है। ट्विटर पर फ्रेंच हैकर रॉबर्ट ने आरोग्य सेतु ऐप को टैग करते हुए यह भी कहा था कि इस ऐप में खामियां हैं और सुरक्षा को देखते हुए इस ऐप में कई खामियां मिली है। 9 करोड़ भारतीय यूजर्स की प्राइवेसी रिस्क पर है। क्या आप मुझे प्राइवेट में कांटेक्ट कर सकते हैं? इस ट्वीट के एक घंटे के अंतराल के बाद फिर ट्वीट किया गया, जिसमें लिखा गया, आरोग्य सेतु ऐप को लेकर उनके किए गए ट्वीट के बाद computer emergency response team CERT और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर NIC की टीम ने उनसे संपर्क किया है। मैंने इस ऐप की खामियों के बारे में उन्हें बता दिया है। फ्रेंच हैकर ने आगे ये भी लिखा है कि 9 करोड़ भारतीय यूजर्स की प्राइवेसी को देखते हुए इस ऐप में जो खामियां हैं उसे उजागर नहीं किया है। वो इस खामी को ठीक किए जाने का इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद ही इसके बारे में कुछ बताएंगे। गौरतलब है कि CERT और NIC दोनों ही भारत सरकार की संस्था है। आरोग्य सेतु ऐप को NIC ने ही बनाया है। वहीं फ्रेंच हैकर के उठाए गए सवालों का जवाब देते हुए आरोग्य सेतु ऐप ने ट्वीट किया है। सभी लोगों की प्राइवेसी को देखते हुए इस ऐप को डिजाइन किया गया है। हम केवल यूजर्स की लोकेशन को ट्रेस करते हैं और उसके बाद उसे सर्वर पर स्टोर करते हैं, जिसका कोरोना क्षेत्र में उसे जाने पर अलर्ट करते हैं। यूजर्स अपने मोबाइल पर देख सकता है कि कोविड नाइन्टीन को लेकर फिलहाल क्या स्टेटस है। उसके आसपास देखने के लिए एक परिधि को फिक्स की गई है। इसके अलावा यूजर्स अपने लोकेशन बदलने के बाद अन्य स्थानों की भी जानकारी ले सकता है। हम किसी के भी निजी डाटा का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। हम लगातार अपने ऐप में सुधार कर रहे हैं, वहीं उसमें ज़रूरत से जुड़ी ऑप्शन को ऐड भी कर रहे हैं। हम फ्रेंच हैकर का शुक्रिया करते हैं कि वो हमसे जुड़े। इसके साथ ही सरकार ने बुधवार को कहा है कि एक नैतिक हैकर द्वारा आवेदन में संभावित सुरक्षा मुद्दे पर चिंता जताए जाने के बाद आरोग्य सेतु में कोई डेटा या सुरक्षा उल्लंघन की पहचान नहीं की गई है।